ओम विकर्तना विवस्वांसः मार्तंडो भास्करो रविः लोक प्रकाशकः श्रीमान लोक चक्षुर्ग्रहेश्वरः। यह जो पर्व है बड़ा पवित्र पर्व है, इसमें जरा सा भी अशुद्धता जो है बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता है और इसके फल जो हैं, इसके फलाफल तुरंत देखने को मिलते हैं। जितनी सुचिता, जितनी शुद्धि हो उसके अनुसार से करें। चंद्रमा को भी कुष्ठ हो गया था, उन्होंने इस मंत्र का पाठ किया। सूर्य की के मंत्रों का पाठ करना काफी हितकारी होता है। सिरों में भास्करः पातु ललाटे में मितद्वितिः नेत्रे दीनमणिः पातो श्रवणे वासरेश्वरः।
नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रिया। अभी जो आपने मंत्र सुना वो छठ महापर्व से जुड़ा हुआ मंत्र है। आज हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं और इस विषय में हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद है बिहार के जाने माने ज्योतिषाचार्य डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी जी। तो आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, आपको भी छठ पर्व की ढेर सारी शुभकामना।
आचार्य जी, जब छठ पर्व में भगवान सूर्य की उपासना कर रहे हैं तो उनकी उपासना करने के लिए अलग-अलग मंत्र क्या है?
देखिए, जैसे हम लोग मॉल में जाते हैं और हमें जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वही सामान खरीदते हैं, ठीक उसी प्रकार हम लोग जब पूजा करते हैं तो सबकी अलग-अलग मान्यताएं होती हैं, सबके अलग-अलग मनोकामनाएं होती हैं, सब कोई अपने हिसाब से पूजा करता है और किसी को पुत्र चाहिए, किसी को घर चाहिए, किसी को उन्नति चाहिए, कोई राजनीति में बेहतर करना चाहता है। तो अपने अनुसार आप छठ में उस मंत्रों का जप करें शाम के समय और सुबह के समय। चूँकि देखिए, यह जो पर्व है बड़ा पवित्र पर्व है, इसमें जरा सा भी अशुद्धता जो है बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता है और इसके फल जो हैं, इसके फलाफल तुरंत देखने को मिलते हैं। इसलिए जितनी सुचिता, जितनी शुद्धि हो उसके अनुसार से करें। चंद्रमा को भी कुष्ठ हो गया था, उन्होंने इस मंत्र का पाठ किया। सूर्य की के मंत्रों का पाठ करना काफ़ी हितकारी होता है। आप सूर्य कवच का पाठ करें, सूर्य स्तोराज का पाठ करें, सूर्य स्तोत्र का पाठ करें, आपके लिए हितकारी रहेगा। आप चाहें तो आदित्य हृदय स्तोत्र का भी पाठ कर सकते हैं या इस मंत्र का पाठ करें। ओम विकर्तना विवस्वांसः मार्तंडो भास्करो रविः लोक प्रकाशकः श्रीमान लोक चक्षुर्ग्रहेश्वरः लोक साक्षी त्रिलोकेशः कर्ता हर्ता तमीश्रः तपनस्तापनश्चैव शुचि सप्तास्वाहन गभस्ति हस्तो ब्रह्मा च सर्वदेव नमस्कृत। मतलब सूर्य का ये नाम है, इस मंत्र का भी ये सूर्य स्तवराज का स्तोत्र का पाठ है, आप इसका पाठ कर सकते हैं। या सूर्य का जो मंत्र है ओम ह्रांग ह्रीं ह्रौं स सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम आकृष्टेन रजसा वर्तमानो निवेशयन्नमृतम मृतं च हिरण्येन सविता रथेन देवो याति भुवनानि, ओम घृणे सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः। आप इस मंत्र का पाठ कर सकते हैं। या आप कहीं विजय चाहते हैं, कहीं उन्नति चाहते हैं, तो ओम डेखख्याम सूर्याय संग्राम विजयाय नमः, ऐसे बहुत सारे स्तोत्रों में पाठ दिया गया। आप अपने अनुसार, अपनी रुचि अनुसार, अपनी मनोकामना अनुसार उस मंत्र का पाठ करें। क्योंकि पूजा पाठ जो करते हैं बिना संकल्पित जो है वह लाभ नहीं देता है। तो संकल्प लें कि आपको करना क्या है और अगले छठ पर्व तक आप इसका निरंतर पाठ करें और छठी मैया की कृपा होगी और निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। चूँकि पूजा दो प्रकार से होता है, मैंने कहा सकाम और निष्काम। सकाम वह है जो रिजल्ट ओरिएंटेड हो, मतलब आप एक तारीख से नौकरी ज्वाइन करते हैं और तीस दिन ड्यूटी करते हैं तो फिर आपको एक तारीख को सैलरी मिलती है। मतलब सेट करना होता है, set the target and hit the target. मतलब आप अपना जो है वह समय अवधि आप सेट करें, मतलब इस छठ से लेके अगले छठ तक आप जो भी मंत्र का संकल्प लें वह निरंतर करते रहें। और ऐसे भी जो आप पूजा करते हैं वह निष्काम पूजा है। निष्काम पूजा वह है जो आप निरंतर कई वर्षों तक करते हैं, फिर प्रसन्नता होती है देवी देवताओं की तो लाभ मिलता है। लेकिन आपकी अपनी प्रसन्नता के लिए, जल्दी लाभ लेने के लिए संकल्पित छठ की पूजा करें, मंत्रों का जप करें और माता रानी की कृपा आपके ऊपर होगी और निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा और छठी मैया की कृपा भी आप सभी के ऊपर होगी। अभी तक पुनः आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और आपको यह वीडियो कैसा लगा, आपका एक सकारात्मक पॉजिटिव रिव्यू हम सभी को की हौसला को अफजाई करेगा। आपका आप बताएं कि आपको कैसा लगा और आपको किसी भी प्रकार के कैसे वीडियो की दरकार है, मतलब ज़रूरत है और जाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं उसके बारे में किसी विषय बिंदु पे, तो आप इसके कमेंट बॉक्स में दें। और वह विषय बिंदु बिल्कुल पॉजिटिव होना चाहिए, जिससे कोई मातहत न हो, किसी को परेशानी न हो और किसी को परेशान करने के इरादों से वो नहीं बनाया गया हो। तो आप निश्चित रूप से आप कमेंट बॉक्स में आए, आपको उपलब्ध उपलब्ध कराया जाएगा। तब तक के लिए हमें और रिया जी को दीजिए इजाज़त। आप सभी को छठ पर्व की ढेर सारी शुभकामना। नमस्कार।
वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।